हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सब? I hope you all are well. तो स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है rate of a chemical reaction. तो देखो यहाँ पे रेट का मतलब क्या है, स्पीड। जैसे कि व्हीकल्स में होता है, स्पीड क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन टाइम। तो कितना फास्ट कोई व्हीकल चल रहा है, है ना। तो यहाँ पे भी रेट का मतलब स्पीड है। कैसी स्पीड? रिएक्टेंट से प्रोडक्ट बनने की स्पीड। तो कितनी तेज़ी से प्रोडक्ट बन रहा है वही क्या है, रेट है। समझ में आया? तो आ, कितना प्रोडक्ट बन रहा है मतलब कॉन्सेंट्रेशन कितना इंक्रीज हो रहा है प्रोडक्ट का, डिवाइडेड बाई कितने टाइम में हो रहा है वो। समझ में आया? कितना प्रोडक्ट बन रहा है डिवाइडेड बाई कितने टाइम में वो प्रोडक्ट बन रहा है, ये समझ में आया? तो देखो rate of reaction क्या होगा हमारे पास, rate of reaction क्या होगा हमारे पास, रिएक्शन लिख लेते हैं इसको, क्या होगा, increase in concentration of product divided by time taken, ये होगा। ठीक, तो ये प्रोडक्ट के वे में हुआ। अब हम रिएक्टेंट के वे में करते हैं, तो उसमें क्या होगा, रिएक्टेंट क्या होगा, डिक्रीज होगा। तो decrease in concentration of reactant divided by time taken, time taken. तो यहाँ पे एक हाइपोथेटिकल रिएक्शन हो रही है, रिएक्टेंट से प्रोडक्ट बन रहा है। ठीक, तो यही हुआ, प्रोडक्ट का क्या होगा, कॉन्सेंट्रेशन इंक्रीज होगा और रिएक्टेंट का डिक्रीज होगा। ठीक, अब देखो आ, सबसे पहले यहाँ देख लो आप, रिएक्टेंट का क्या हो रहा है, जो कॉन्सेंट्रेशन है वो डिक्रीज हो रहा है। ठीक, तो सपोज टी वन टाइम पे जो कॉन्सेंट्रेशन था रिएक्टेंट का वो था आर वन। ठीक, इसको लिख लो आर वन बाहर लिख लो ऐसे, और टी टू टाइम पे ये था आर टू। ठीक, तो जो डिक्रीज होगा वो कैसे होगा, R two minus R one होगा, क्योंकि जो टाइम होगा ना वो टाइम तो हमें बड़ा लेना पड़ेगा पहले, तो T two minus T one होगा, तो T two minus T one time में, ठीक, जो कॉन्सेंट्रेशन डिक्रीज होगा वो क्या होगा, R two minus R one होगा, क्योंकि पहले हमने टी टू लिया ना, तो फिर पहले आर टू लेना पड़ेगा। तो देखो फिर क्या होगा, divided by T two minus T one, ये होगा।
अब देखो R two minus R one, यहाँ पे आर टू बड़ा है कि आर वन बड़ा होगा, क्या होगा, कॉन्सेंट्रेशन स्टार्टिंग में ज़्यादा होगा ना पहले वाले का, और कॉन्सेंट्रेशन धीरे धीरे टाइम के साथ डिक्रीज होगा, तो आर टू क्या होगा, डिक्रीज होगा, मतलब कम होगा, ठीक, आर वन से कम होगा। तो फिर ये क्या होगा, जो ये पूरी एक्सप्रेशन होगी वो नेगेटिव में जाएगी, माइनस होगी। क्यों? क्योंकि आर टू छोटा है और आर वन बड़ा है, तो इसलिए हम बाहर माइनस लगा देते हैं ताकि rate of reaction हमारी पॉजिटिव में आए, क्योंकि ये नेगेटिव में होगा, फिर बाहर माइनस करेंगे तो हमारा फिर rate of reaction पॉजिटिव में आएगा। समझ में आ रहा है? तो हम फिर ये लिखेंगे minus delta R divided by delta T, ठीक। अब प्रोडक्ट के वे में हम करते हैं तो क्या होगा, देखो टी वन टाइम पे जो प्रोडक्ट का कॉन्सेंट्रेशन है वो होगा पी वन, और टी टू पे होगा जो कॉन्सेंट्रेशन होगा प्रोडक्ट का वो होगा, ये हो जाएगा, ठीक। तो देखो टाइम बड़ा लेंगे ना पहले, तो T two minus T one, ठीक, तो ये डिवाइडेड में जाएगा आ, किसके, P two minus P one के, ऐसा होगा। ये पी वन है, तो यहाँ पे बड़ा कौन सा है, पी टू होगा, क्योंकि जो प्रोडक्ट है उसका कॉन्सेंट्रेशन इंक्रीज हो रहा है, तो पी टू तो बाद का है ना, टी टू टाइम का है, ठीक, बाद का है, इसलिए ये बड़ा होगा किससे, पी वन से, तो इसका मतलब ये पूरा पॉजिटिव होगा, तो बाहर हमें प्लस माइनस लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो इसलिए अब हम इसको क्या लिख सकते हैं, delta P upon delta T. तो ये प्रोडक्ट के वे में हो गया और ये रिएक्टेंट के वे में हो गया। ये समझ में आया। अब देखो जो यहाँ पे टाइम फैक्टर है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक, ये डेल्टा टी। अब देखो कुछ रिएक्शंस होती हैं जो बहुत ही फास्ट होती हैं, जैसे ही हमने रिएक्टेंट्स को मिक्स किया, रिएक्शंस विद इन कुछ सेकंड्स के अंदर या सेकंड से भी कम फ्रैक्शन में हो गया, समझ रहे हो? देखो जैसे ही हमने रिएक्टेंट्स को मिलाया तो तुरंत रिएक्शन हो गई। तो इतनी फास्ट होती है कि हम जो आपकी, आपका स्टॉप वॉच है उसका बटन तक नहीं दबा सकते हैं, इतनी फास्ट होती है। मतलब लेबोरेटरी में हम कर ही नहीं सकते हैं इस एक्सपेरिमेंट को, तो रेट ऑफ रिएक्शन हम निकाल ही नहीं सकते हैं, क्योंकि T two minus T one करना पड़ेगा ना, तो वो तो हो नहीं पाएगा, ठीक। तो ये जो रिएक्शंस होती हैं वो टेन की पावर माइनस सिक्स सेकेंड्स में भी हो जाती हैं और इससे कम टाइम में भी हो जाती हैं। तो फिर जो स्टॉप वॉच होगी उसका बटन दबाने का तो फिर सोचना ही मत, ठीक। तो ये जो रिएक्शंस होती हैं ये आयनिक होती हैं, आयनिक रिएक्शंस होती हैं जो बहुत फास्ट होती हैं, समझ में आ रहा है। और ये एक्वस फॉर्म में होते हैं ये दोनों, फिर रिएक्शन करेंगे तो ये बना देंगे, ये भी एक्वस फॉर्म में होंगे तो फिर ये बना देंगे। देखो एक्वस फॉर्म में होते हैं, इसीलिए क्या होते हैं, ये जो रिएक्शन होती है वो बहुत फास्ट होती है, क्योंकि एक्वस सॉल्यूशन में क्या होंगे, ये जो एसिड है या जो सॉल्ट है वो आयनाइज होंगे, स्प्लिट होंगे। तो जब रिएक्शन होगी, जब रिएक्शन होगी तो बॉन्ड, जो बॉन्ड होंगे वो टूटेंगे नहीं, क्योंकि वो पहले से ही टूटे हुए हैं। तो इसलिए रिएक्शन बहुत फास्ट होती है। और जो अदर रिएक्शंस होती हैं उनमें पहले बॉन्ड टूटते हैं, फिर नए बॉन्ड बनते हैं, तो उसमें टाइम लगता है, समझ में आ रहा है। इसलिए ये बहुत फास्ट होती हैं, तो हम रेट ऑफ रिएक्शन नहीं निकाल सकते हैं लेबोरेटरी में। आ, निकालते हैं साइंटिस्ट, निकालते हैं, पर बहुत ही प्रिसाइजली, समझ में आ रहा है। दूसरा है वेरी स्लो। तो कुछ आ, जो रिएक्शंस होती हैं वो बहुत ही स्लो होती हैं, जैसे कि रस्टिंग ऑफ आयरन। तो आयरन पे रस्ट लगता है तो उसमें बहुत टाइम लगता है, ठीक। जैसे आपने आयरन रखा है बाहर और आपने स्टॉप वॉच दबा दिया, ठीक है, टाइम तो चलेगा। हो सकता है आयरन पे दस पंद्रह दिन में भी रस्ट ना लगे और आप पे रस्ट लग जाए बैठे बैठे, तो इसमें भी हम नहीं निकाल सकते हैं, एक्यूरेट नहीं निकाल सकते हैं। तीसरा है इन अ मेजरेबल टाइम। तो मेजरेबल टाइम मतलब कि हम टाइम को मेज़र कर सकते हैं आसानी से, तो ये वो रिएक्शंस होती हैं। हाइड्रोजन परऑक्साइड का जो डिकम्पोजिशन होता है, नाइट्रोजन ऑक्साइड का जो डिकम्पोजिशन होता है, ठीक, और जो ये केन शुगर होता है मतलब सुक्रोज, तो उसका इन्वर्जन, ठीक है, ग्लूकोज और फ्रुक्टोज में, तो ये भी मेजरेबल टाइम में होता है। तो इनका हम क्या कर सकते हैं, जो ये रिएक्शंस मेजरेबल टाइम में होता है इनका हम रेट ऑफ रिएक्शन निकाल सकते हैं। तो समझ में आ गया। अब आगे देखो, और देखो यही average rate of the reaction है। एवरेज का मतलब क्या हुआ, देखो हर time rate of the reaction same नहीं होगी, जैसे जैसे रिएक्शन बढ़ती रहती है, प्रोग्रेस करती रहती है, रिएक्टेंट खत्म होते रहते हैं और प्रोडक्ट बनते रहते हैं, तो साथ ही साथ क्या होता है, rate of the reaction decrease होने लगता है। अगर अदर कंडीशंस जैसे टेम्परेचर, प्रेशर वगैरह है वो अगर सेम हो तो जो रेट ऑफ द रिएक्शन होता है वो डिक्रीज होते रहता है। जैसे देखो आप बाइक चला रहे हो तो कभी स्पीड इंक्रीज करोगे, कभी स्पीड डिक्रीज करोगे, तो जो ओवरऑल स्पीड होगा मतलब एवरेज स्पीड होगा वो क्या होगा, टोटल डिस्टेंस जो कवर किया है डिवाइडेड बाई टोटल टाइम। तो यहाँ भी वही होता है, जितना कॉन्सेंट्रेशन इंक्रीज हो रहा है प्रोडक्ट का डिवाइडेड बाई जितने टाइम में वो इंक्रीज हुआ। ठीक, वैसे ही अगर रिएक्टेंट के वे में कहेंगे तो जितना भी रिएक्टेंट जो कॉन्सेंट्रेशन है उसका जो डिक्रीज हुआ डिवाइडेड बाई जितने टाइम में वो डिक्रीज हुआ। समझ में आ गया? तो यही average rate of the reaction है। आगे देखते हैं स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट का इन्वॉल्वमेंट अगर रिएक्शन में होगा तो फिर हमारा रेट ऑफ द रिएक्शन क्या निकलेगा। तो देखते हैं, सपोज पहले आ, कोई भी कोफिशिएंट नहीं है, जैसे कि H G plus C L two, तो ये बना रहा है H G C L two. तो यहाँ कोई भी कोफिशिएंट नहीं है, मतलब यहाँ टू थ्री ऐसा कुछ नहीं है ना। तो अब रेट ऑफ द रिएक्शन क्या होगा, देखो ये वन मोल क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है, ये भी वन मोल क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है, और ये वन मोल बन रहा है। मतलब सबका जो रेट है बनने और टूटने का वो सेम है, समझ रहे हो? ठीक, तो जो रेट होगा वो क्या होगा, देखो minus delta H G upon delta T is equal to minus delta C L two divided by delta T. देखो जो ये कॉन्सेंट्रेशन है ना, जो ये स्क्वायर ब्रैकेट है ये वाले, ये मोलर कॉन्सेंट्रेशन को शो कर रहे हैं, मतलब मोलैरिटी को शो कर रहे हैं। ठीक, तो ये इज इक्वल टू फिर क्या हो गया, delta H G C L two by delta T. ठीक, तो जब इसका कॉन्सेंट्रेशन लिखेंगे हम, मतलब रेट लिखेंगे, तो तब माइनस नहीं लगाएंगे क्योंकि ये प्रोडक्ट है, ये बताया पहले। ठीक, तो ये रेट हो जाएगा। तो कोफिशिएंट नहीं है, जब स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट नहीं है तो तब रेट ऑफ द रिएक्शन ये होता है। ये समझ में आया? बट अगर कोफिशिएंट हो तब क्या होगा, अगर कोफिशिएंट हो तो तब क्या होगा, देखो जैसे two H I hydrogen iodide, इससे बन रहा है डिकम्पोज होके H two plus I two. अब क्या होगा, देखो टू मोल हाइड्रोजन आयोडाइड से। वन मोल ऑफ हाइड्रोजन बन रहा है और वन मोल ऑफ आयोडीन बन रहा है, ठीक। अब देखो यहाँ पे जो एफिशिएंसी है ना वो हाइड्रोजन आयोडाइड की डबल है बजाय कि एच टू और आई टू के। तो मतलब एफिशिएंसी क्या है, मतलब दुगने रेट से एच आई ख़त्म हो रहा है और ये सिंगल सिंगल रेट से बन रहे हैं। तो इसका मतलब सपोज आई टू का जो रेट है, रेट ऑफ अपीयरेंस मतलब बनने का जो रेट है वो एक्स है, तो एच टू का भी क्या होगा, एक्स होगा, बट यहाँ पे एच आई का क्या होगा, टू एक्स होगा। समझ में आ रहा है? तो रेट ऑफ द रिएक्शन क्या होगा, देखो आई टू का क्या होगा, delta I two divided by delta T, ठीक, और एस टू का क्या होगा, delta S two divided by delta T, ठीक। और देखो एच आई का क्या होगा, delta H I upon delta T, और ये माइनस में होना चाहिए। अब देखो एक और चीज़ है, ये क्या है, एक्स है, इसका रेट, इसका भी रेट क्या है, एक्स है, और इसका क्या है रेट, टू एक्स है, है ना। तो इसका मतलब ये एक्स है, ये एक्स है और ये टू एक्स है, और देखो हमने तीनों को इक्वल किया है, इसका मतलब इसको भी हमें एक्स करना पड़ेगा। तो फिर हम क्या करेंगे, इसको डिवाइडेड बाई टू कर देंगे। ये समझ में आया? ठीक। अब देखो एक और रिएक्शन लिखूं, टू एन टू ओ फाइव ये डिकम्पोज हुआ और इसने बनाया four N O two plus O two, ठीक। अब देखो इसका क्या होगा, rate of the reaction delta N two O five by delta T, ठीक, ये होगा, ये माइनस में होगा और डिवाइडेड बाई टू होगा, तो हाफ इंटू हाफ ये हो जाएगा, इज इक्वल टू देखो delta delta N O two by delta T और डिवाइड में कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा, तो यहाँ इंटू फोर कर दो नीचे, ठीक, इज इक्वल टू फिर ऑक्सीजन का क्या होगा, डेल्टा ओ टू और डेल्टा टी, ये हो जाएगा। तो समझ में आया? तो जो भी कोफिशिएंट होंगे ना उनको डिवाइड में ला जाओ नीचे।
ठीक, तो ये हो गया, ये समझ में आ गया। तो चलो आगे देखते हैं, आगे देखते हैं इंस्टेंटेनियस रेट। तो इंस्टेंटेनियस रेट क्या होता है, देखो अगर हम किसी पर्टिकुलर मोमेंट ऑफ टाइम पे रेट निकालते हैं, रेट ऑफ रिएक्शन निकालते हैं, तो उसी को क्या कहते हैं, इंस्टेंटेनियस रेट कहते हैं। देखो जो ये रेट होता है इंस्टेंटेनियस रेट, इसको हम एकदम करेक्ट नहीं निकाल सकते हैं, समझ रहे हो, एकदम करेक्ट नहीं निकाल सकते हैं। क्यों? क्योंकि हमें डेल्टा टी निकालना है और डेल्टा टी में क्या होता है, T two minus T one होता है, तो हमें दो टाइम तो चाहिए ही चाहिए। ये समझ में आ रहा है। हम क्या कर सकते हैं, ये टाइम बहुत ही स्मॉल कर सकते हैं, मतलब इनका जो डिफरेंस है ना T two minus T one का, वो अप्रोच टू जीरो कर सकते हैं। समझ में आया, बहुत कम कर सकते हैं। और उस डिफरेंस के बीच में, मतलब इन दोनों टाइम के बीच में फिर हम देखेंगे कि रेट क्या है। मेरी बात समझ में आ रही है? ठीक, क्योंकि देखो जैसे जैसे टाइम इंक्रीज होता है रेट ऑफ रिएक्शन मैंने कहा था आपको कि डिक्रीज होते रहता है। ठीक, तो दो टाइम हम ऐसे लेते हैं जो बहुत ही आसपास हो, बहुत नियर हो, तो उनके बीच में जो रेट ऑफ रिएक्शन होगा वो ऑलमोस्ट क्या होगा, कांस्टेंट होगा, क्योंकि कॉन्सेंट्रेशन जो होगा इन दोनों टाइम के बीच वो ऑलमोस्ट बराबर होगा, तो रेट ऑफ रिएक्शन भी ऑलमोस्ट कांस्टेंट होगी। समझ में आ रहा है? इसलिए हमें डेल्टा टी ऑलमोस्ट किसकी तरफ ले जाना है, जीरो की तरफ। ठीक, तो देखो आ, जो रिएक्टेंट के वे में है वो क्या है, minus delta R upon delta T है। ठीक, और जो आपका प्रोडक्ट के वे में है वो क्या है, delta P upon delta T, ये है। अब देखो हमें क्या करना है, जो डेल्टा टी है उसको जीरो की तरफ ले जाना है। ठीक, मतलब अप्रोचेस टू जीरो, तो जो डेल्टा टी है वो जीरो की तरफ है, मतलब बहुत ही स्मॉल है। और यहाँ भी सेम है, delta T approaches to zero. ठीक, ये समझ में आया। तो अब आपने डिफरेंशियल कैलकुलस में अगर पढ़ा होगा, अगर delta T approaches to zero मतलब वेरी स्मॉल होता है, तो हम जो ये delta R upon delta T है, ये delta P upon delta T है, इसको डेरिवेटिव की फॉर्म में लिख सकते हैं। मतलब इसको हम लिख सकते हैं D R upon D T, ठीक, और माइनस का साइन तो लगेगा ही क्योंकि रिएक्टेंट है, और इसको लिखेंगे हम D P upon D T. समझ में आया? ठीक, तो जो टाइम है ना उसको हमें आ, बहुत क्लोज टाइम लेने हैं, दो टी टू और टी वन बहुत क्लोज होने चाहिए ताकि जो rate of reaction है वो ज़्यादा वेरी ना करे, तो हमें एक कांस्टेंट रेट ऑफ reaction मिल सके उस टाइम के बीच। और अगर स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट होंगे तो जैसे एवरेज रेट में किया था इससे पहले वैसे सेम यहाँ होगा। ठीक, अगर टू मोल बन रहे हैं, प्रोडक्ट टू मोल बन रहा है तो ये वन बाई टू होगा, थ्री मोल बन रहे हैं तो वन बाई थ्री होगा, रिएक्टेंट टू मोल है तो वन बाई टू होगा। ठीक, तो ये सेम वैसे ही होगा जैसे एवरेज रेट में था। आगे देखते हैं हम एवरेज रेट और इंस्टेंटेनियस रेट का मेजरमेंट कैसे करते हैं। तो देखो ये ग्राफ है किस किस के बीच में, कॉन्सेंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट्स और टाइम के बीच में, और कॉन्सेंट्रेशन ऑफ प्रोडक्ट्स और टाइम के बीच में। तो देखो सिंपल सा ही हमें पता है जो फॉर्मूला है, यहाँ पे C two minus C one लिखा है, हम R two minus R one लिख रहे थे, तो कुछ भी लिख लो, कॉन्सेंट्रेशन ही है। ठीक, तो यहाँ पे ग्राफ में ये यहाँ कॉन्सेंट्रेशन है और यहाँ टाइम है। ठीक, तो देखो ये टी वन है और इस पे ये जो कॉन्सेंट्रेशन है वो सी वन है, और यहाँ पे टी टू है और कॉन्सेंट्रेशन क्या है सी टू है। तो बस यहाँ रख लो और हमें क्या मिल जाएगा, रेट मिल जाएगा, एवरेज रेट मिल जाएगा। वैसे ही यहाँ पे प्रोडक्ट्स के बेस पे क्या हो रहा है, यहाँ पे सेम है टी वन टी टू, और इनके लिए जो कॉन्सेंट्रेशन है उस टाइम पे सी वन और सी टू, तो फॉर्मूले में रख लो तो ये हो जाएगा। ध्यान रखना जो स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट होते हैं उनका, ठीक, तो रिएक्शन दी रहेगी और जो ये कॉन्सेंट्रेशन और आ, क्या कहते हैं जो ये टाइम होगा वो भी दिया रहेगा, बस फॉर्मूले में रखना है, पर कोफिशिएंट्स का ध्यान रखना। ठीक है, ये हो गया। अब देखते हैं इंस्टेंटेनियस का निकालना है अगर हमें, ठीक, तो इंस्टेंटेनियस रेट निकालना है तो कैसे करेंगे, देखो देखो हमें यहाँ पे निकालना है सिक्स हंड्रेड सेकेंड्स पे, ठीक, मतलब स्टार्टिंग से जहाँ पे सिक्स हंड्रेड सेकेंड आता है। तो देखो कैसे करेंगे, हम स्मॉल टाइम इंटरवल लेंगे, तो एट हंड्रेड और फोर हंड्रेड का, तो यहाँ पे हमने एक टेंजेंट खींचा, ठीक, तो हम स्लोप से भी निकाल सकते हैं। स्लोप क्या होता है, टेन थीटा होता है ना, तो यहाँ पे टेन थीटा माइनस में होगा, तो इसलिए हम, क्योंकि ये हमें जो रेट है वो पॉजिटिव चाहिए, तो हम यहाँ आगे नेगेटिव लगा देंगे ताकि हमारा ये तो नेगेटिव में आएगा और नेगेटिव नेगेटिव फिर पॉजिटिव हो जाएगा। तो एक ऐसा निकाल सक ऐसे निकाल सकते हैं। दूसरा कैसे निकाल सकते हैं, देखो इसको आगे बढ़ा दो, इसको भी आगे बढ़ा दो, ठीक। अब देखो सपोज ये ए है और ये बी है, तो आपने अगर मैथ्स में पढ़ा होगा तो जो स्लोप होता है वो O A upon O B होगा, ठीक, ये मिल जाएगा हमें। देखो अब क्योंकि हमें T two minus T one करना है, ठीक, क्या होगा, R two minus R one upon T two minus T one, ये होगा, ठीक। ये कॉन्सेंट्रेशन है और ये पूरा माइनस में। तो देखो टाइम क्या लेंगे, स्मॉल टाइम इंटरवल लेंगे जिसके अंदर रेट ऑफ रिएक्शन ज़्यादा वेरी ना करे, मतलब ऑलमोस्ट कांस्टेंट रहे, ठीक। तो देखो जो हमारा टाइम इंटरवल होगा वो क्या होगा, 800 माइनस 400 होगा, ओके। तो 800 माइनस 400, और कॉन्सेंट्रेशन देखो क्या है यहाँ पे, आ, ये माइनस ये होगा, ठीक। तो कॉन्सेंट्रेशन हमारे पास है zero point zero one six five minus, ये बुक में है, ठीक, zero point zero three seven N C E R T की बुक में। तो ये आंसर हो जाएगा हमारे पास five point one two into ten की power minus five mole per litre per second, ठीक। तो ये क्या होती है, यूनिट होती है रेट की। तो आगे समझ में, तो आई होप अच्छे से समझ में आएगा। तो ठीक है, थैंक यू।